माबाब के लिए उनको हर टाइम पढ़ते रहने का जूटा दिलासा देना बंद कर सकते हो प्लीज तुम्हें लगता है कि दिमाग से पढ़ना चाहिए लेकिन दिमाग तब तक नहीं चाहता जब तक दिल नहीं करता कभी पढ़ते पढ़ते रोना आया तुम्हें कभी पढ़ते हो आखों के नीचे रखा पेस गिरने वाले आसू की वज़ा से खराब हुआ है कभी एमोशनल होने के बाद सिर्फ एख्याल आया है कि मुझे अब दुनिया से कोई मतलब नहीं है और बस मुझे पढ़ा ही करना है अगर दुनिया में सबसे मुझेल और रिस्की काम है तो वो है अपने बच्चों की अच्छी लाइब के सपनों के लिए खुद के सपने छोड़ देना क्योंकि पेरेंट्स को नहीं पता होता है कि उनके बच्चे उतनी मेहनत नहीं कर रहे होते जितना उनको लगता है और अगर उनको लगता भी है ना तो वो इसलिए ज्यादा नहीं डारते कि कहीं बच्चे हमारी स्ट्रेस में ना चले जाए डार्टने के बाद इससे भी ज्यादा मुस्किल काम है बच्चे के सपनों को मजदूरी करके पूरी करना खेती करके पूरी करना लेकिन फिर भी हमारे मापाप खुशी-खुशी वो सब काम करते हैं जो वो नहीं चाहते कि हम सपने में भी करें क्योंकि जब मैं अपनी महसूम सी भॉली सी सकर लेके उनके सामने जाऊंगा और बोलूँगा कि पापा थोड़े पैसे चीए, किताबे लानी है तब उस वक्त वो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि मुझे उनकी बेपसांपों की तरफ देखने का एक सेकंड भी मौका मिले क्योंकि उनकी आखोंने बहुत कुछ देखा है, बहुत कुछ देखा है और वो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि उनकी आखों में हम वो सब देख पाएं उनकी तरह कास के अतना विश्वास तुमें अपने इरादों पर भी होता, जितना विश्वास हो तुम पर करते है आज मैं अपने पापा को खेत में पीने का पानी पकड़ाने गया, वो सुबह से खेत में काम पर लगे वे थे रात को बारिश आई थी, लेकिन इस वक्त की धूप और गर्मी देखके लग रहा था कि मानो सूरच लावा उगल रहा हो मेरी ममी ने कहा कि सर पे तोलिया रखे जा, धूप बहुत है मैंने कहा नहीं मा, बस अभी आया वापस, खेत में दूर से पापा दिख गय थे वो भी मुझे देख लिए थे लेकिन रुके नहीं, दूर से मुझे ज़्यादा कुछ नहीं दिखा मैं तोलिया सर पे डाले, बेटा दूप बहुत है, थेंक गोड़ मैं उनकी यह बात सुने से पहले मुड चुका था, नहीं तो मेरी आखे इस हैसान को उठा नहीं पाती, पापा ने मुझको तोलिया नहीं एक बहुत बड़ी सीख दीती, कि जिस काम को वो कर रहे हैं, वो क पेदा होता है, बड़ा होता है और फिर बुडा होता है, लेकिन फिर भी पूरी उमर उसको यही लगता है कि मैं तो हमेशा ही जिंदा रहूंगा, और बस धरती के लग्जरी और शुको में लग जाता है, और एक्सक्यूस हुनो फिर, एंटेटेंड भी तो ज़रुरी है, म कुद के आंसों से आता है, जब दिल में एक जनन होती है, बहुत बड़ा पागलपन होता है, एक जीद होती है कि साला मर्ते दम तक भी महनत करना नहीं छोड़ूँगा। कर सकते हो तो प्लीज खुद को जूटे महनत के सीशे में मत अगर कर सकते हो तो महनत करके पढ़ाई करके घ्यान हासिल करके पैसे कमा करके अपने माबाप को भी थोड़ी जिन्दगी जी लेने तो यार पीस बरस हो गए उनको तुमारी सेवा करते हुए। कम ओन तुम कर सकते हो कम ओन यू कन दुए। बेए तोपर तुम्हेतो पर पनना है तुम्हें जीतना है।